गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, आज मेरे पास थोड़ा टाइम एक्स्ट्रा था तो मैंने सोचा कुछ एक्स्ट्रा वर्किंग कर ली जाए। तो फ्रिज के ऊपर अक्सर बड़े छोटे सब जो है सामान डालते रहते हैं तो आज मैं उसी सामान को ऑर्गेनाइज़ करने जा रही हूँ। आपने देखा कितना बिखरा हुआ था सामान जो मैंने दिखा था, वो अंट शंट सारा फ्रिज के ऊपर रख रखा था। तो सबसे पहले मैंने वो सामान निकाल दिया सारी बास्केट और ऑर्गेनाइज़र किट से, और फिर इसको मैं धो लूँगी, अच्छे से साफ़ कर लूँगी। तो फटाफट से देखिए मैं सारे बॉक्सेस छोटे बड़े जो भी हैं ये बास्केट मेरे बेटे की वो जो आई थी किट उसकी है, और ये ऑर्गेनाइज़र मैंने मंगाया हुआ था। और कुछ छोटे मोटे बॉक्सेज होते हैं, आइसक्रीम बॉक्स वगैरह, मैं उनको कभी फेंकती नहीं हूँ, रीयूज़ कर लेती हूँ जहाँ ज़रूरी हो। तो देखिए मैंने ये सब पहले साफ़ कर लिए, सब साफ़ कर लिए। अब मैं इनको पोंछ के सुखा लूँगी। ये देखिए मैंने सभी सुखा लिए हैं। अब मैं इनमें सेट करूँगी। देखिए दवाइयों को कभी भी घर में खुला नहीं छोड़ना चाहिए, इसलिए मैं बंद डिब्बों में दवाइयों को रखती हूँ। ये मेरे हस्बैंड की दवाइयाँ हैं, बहुत दवाइयाँ लेते रहते हैं, खाते नहीं हैं, इकट्ठी हो जाती हैं। तो मैंने बड़ा सा बॉक्स इसीलिए बनाया और उसमें उसको ऑर्गेनाइज़ कर दिया। ये छोटा बॉक्स है मेरे पास, इसमें मैंने सारे बच्चों की मेडिसिन्स जो चल रही होती हैं या इमरजेंसी में देनी पड़ती हैं, वो सब मैंने इसमें सेट कर दी। और इसी में मैंने डाल दिए मास्क, क्योंकि अर्जेंट कभी ज़रूरत पड़ती है तो ढूँढने में बहुत टाइम मिलता है और मिलते भी नहीं है उस टाइम, तो फ्रिज के ऊपर ऐसे रख देती हूँ तो याद रहता है, फटाफट से ले लेती हूँ। ये छोटा एक बॉक्स है, अक्सर थर्मामीटर वगैरह मिसप्लेस हो जाते हैं और पेन ड्राइव, इस तरह की छोटी छोटी चीज़ें वो मैंने इसमें अलग से ऑर्गेनाइज़ कर दी। अब ये ऑर्गेनाइज़र सेट में मैंने अपनी परफ्यूम बोटल्स वगैरह ये सेट कर दी। डेली यूज़ में सीजर है, वॉलिनी स्प्रे है, ऐसे जो हैं जो रैंडमली चाहिए होते हैं और मिसप्लेस भी बहुत जल्दी से होती हैं ऐसी चीज़ें, तो उन सबको मैंने इसमें सेट कर दिया। अब ये कुछ हस्बैंड की वो है सिरप जो यूज़ होती हैं डेली, तो उनको मैंने इस तरह ऑर्गेनाइज़ कर दिया। ये पूजा वाली बास्केट है जिसमें प्रसाद आता है, मैंने इसको भी निचोड़ा। देखिए मैंने इसमें भी कॉइन्स हैं जो खुले रुपए हैं वो डाल दिए। कलावा अक्सर मुझे ज़रूरत पड़ती है और मिलता नहीं है, उसको मैं ऐसे ही इसी में डाल दिया। और देखिए अब इस फ़र्श को मैंने साफ़ कर दिया, क्योंकि इस तरह जब भी आप सफाई करें तो फ़र्श को साथ साथ सफाई कर दिया जाए तो ज़्यादा मेहनत नहीं लगती। तो मैंने साफ़ कर दिया और देखिए ये ऑर्गेनाइज़ कर दिया। कैसा लग रहा है आपको बताइए। मेरे पास और भी टिप्स हैं, मैं शेयर करती रहूँगी आपसे।
मेरा चैनल एक ब्लॉग चैनल है, इसलिए मैं कुकिंग के साथ साथ और भी टिप्स आपसे शेयर करूँगी। मेरी ये टिप्स आपको अच्छी लगी हों तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें और मुझे सब्सक्राइब कर लें और शेयर कीजिए। Thank you.